ओम नमः शिवाय। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुर्गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। खंडमंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India का मुख्य कार्यक्रम भविष्यवाणी। मैं आपके साथ PANDIT CHANDRSEKHAE SHARMA लेके आया हूं आपका साप्ताहिक राशिफल। सबसे पहले मेष राशि। तो मेष राशि के जो जातक हैं उनको मानसिक शांति तो रहेगी, परंतु असंतोष भी रहेगा। परिवार में सुख शांति रहेगी, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। कुटुंब की किसी महिला से आपको धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं और भाइयों के साथ मनमुटाव भी हो सकता है। आपको बातचीत में संयत रहना होगा, वाणी में कठोरता के भाव रहेंगे। खर्च में वृद्धि भी हो सकती है। शैक्षिक कार्यों में सफलता मिलेगी। नौकरी में यात्रा पर जाना पड़ सकता है। मित्रों का सहयोग मिलेगा। तो आपके लिए हम उपाय बता रहे हैं, आप नित्य प्रति सिंदूर का टीका अपने मस्तक पर लगाएं। अब आते हैं वृषभ राशि। तो वृषभ राशि के जो जातक हैं उनको आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, लेकिन आपको आत्मसंयत रहना होगा। अपनी भावनाओं को बस में रखें और माता से आपको धन प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। दाम्पत्य जीवन में सुख में वृद्धि होगी। किसी मित्र के सहयोग से रोजगार के अवसर भी मिल सकते हैं। आय में वृद्धि होगी, परंतु आपको किसी दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। आशा निराशा के मिश्रित भाव मन में रहेंगे। स्वभाव में चिड़चिड़ापन भी हो सकता है। पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। परिवार में मान सम्मान बढ़ेगा और नौकरी में आपको पदोन्नति के योग बन रहे हैं। आपके लिए उपाय है, आप पीले रंग का फूल अपने गुरु के चरणों में ध्यान करते हुए भगवान विष्णु के मंदिर में चढ़ाएं। अब आते हैं मिथुन राशि। तो मिथुन राशि के जो जातक हैं उनके मन में निराशा के भाव उत्पन्न हो सकते हैं। माता का सहयोग मिलेगा। नौकरी में परिवर्तन के योग भी बन रहे हैं और कार्य क्षेत्र में परिवर्तन आपका संभव है। आपको संतान की ओर से सुखद समाचार भी मिल सकते हैं। वस्त्रों व गहनों के प्रति रुझान बढ़ेगा। स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहना होगा और किसी पुराने मित्र से आपकी भेंट हो सकती है। आत्मसंयत रहना होगा। वाणी में सौम्यता रखें। परिवार में हंसी खुशी का माहौल बना रहेगा और कार्य में परिश्रम की अधिकता रहेगी। तो आपके लिए जो उपाय है, आप चंदन की लकड़ी को किसी भी मंदिर में दान करें।
अब आते हैं कर्क राशि की तरफ। तो कर्क राशि के जो जातक हैं उनको आत्मविश्वास में वृद्धि भी होगी और कुटुंब परिवार में आपके में धार्मिक कार्य संपन्न होंगे। संतान सुख में वृद्धि होगी। क्रोध के अतिरिक्त से आपको बचना चाहिए। उच्च शिक्षा एवं शोध आदि कार्यों के लिए विदेश प्रभाव की संभावना बन रही है। नौकरी में कार्य क्षेत्र में परिवर्तन के योग बन रहे हैं। आपका स्थान परिवर्तन भी संभव है। मन में शांति व प्रसन्नता के भाव रहेंगे और आत्मविश्वास से विश्वास से लबरेज तो रहेंगे, लेकिन आपको अति उत्साही बनने से बचना चाहिए। माता व परिवार की किसी बुजुर्ग महिला से आपको धन प्राप्ति के भी योग है। नौकरी में अफसरों का सहयोग तो मिलेगा, लेकिन स्थान परिवर्तन की भी संभावना आपकी तरक्की के लिए बन रही है। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि आप कुशा के तीन वृक्ष लेके, तीन कुशा के छोटे-छोटे पेड़ होते हैं, उनको गांठ लगा के नदी में जाकर के अपने पितरों को जल दान करें। अब आते हैं सिंह राशि की तरफ। तो सिंह राशि के जो जातक हैं उनको भवन सुख का विस्तार होगा, माता-पिता का सहयोग मिलेगा, वस्त्रों आदि के प्रति रुझान बढ़ेगा, लेकिन आपके संचित धन में कमी आ सकती है। पठन पाठन में रुचि रहेगी, शैक्षिक कार्यों के सुखद परिणाम भी मिलेंगे। संतान सुख में भी वृद्धि होगी, आय में कमी व खर्चों में वृद्धि की स्थिति भी बन सकती है। आपको अपनी भावनाओं को बस में रखना होगा। स्वभाव में चिड़चिड़ापन रहेगा और भवन सुख का विस्तार होगा। नौकरी में तरक्की के योग हैं, घर में धार्मिक कार्य भी हो सकते हैं और आप किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के भी योग बना सकते हैं। तो आपके लिए जो शुभ उपाय है, आप अपनी जेब में एक हल्दी की गांठ रखना शुरू कर दें। अब आते हैं कन्या राशि। तो कन्या राशि के जो जातक हैं उनके स्वभाव में चिड़चिड़ापन हो सकता है, परंतु आत्मविश्वास बढ़ेगा, कार्यों के प्रति जोश व उत्साह रहेगा। नौकरी व कार्य क्षेत्र में विस्तार हो सकता है, स्थान परिवर्तन भी हो सकता है और अफसरों का अपने बड़ों बड़ों का सहयोग भी मिलेगा। कार्य क्षेत्र में परिश्रम की अधिकता रहेगी। मानसिक शांति रहने के बावजूद भी पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। नौकरी में अतिरिक्त कार्यभार संभव है। आय में वृद्धि भी होगी और स्थान परिवर्तन तो आपको होना संभावित है ही। इसके लिए हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं कि आप आक श्वेत आर्क के फूल भगवान भोलेनाथ को चढ़ाएं। अब आते हैं तुला राशि। तो तुला राशि के जो जातक हैं उनके मन में शांति व प्रसन्नता के भाव रहेंगे, लेकिन आपको बातचीत में संयत रहना होगा। क्रोध के अतिरेक से बचना होगा। शैक्षिक कार्यों के सुखद परिणाम होंगे। शोध आदि कार्यों के लिए किसी दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है।
नौकरी में अफसरों का सहयोग मिलेगा, स्थान परिवर्तन हो सकता है, वाणी में आपकी में कठोरता का भाव रहेगा। आपको बातचीत में संयत रहना चाहिए और वस्त्रों आदि की ओर आपका रुझान बढ़ेगा। नौकरी में आपकी तरक्की के मार्ग प्रशस्त होंगे, आय में वृद्धि भी होगी और संचित धन भी बढ़ेगा। लेकिन आपको कहीं यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है और मित्रों का सहयोग भी मिलेगा। तो आपके लिए जो शुभ उपाय है, रात्रि सोते वक्त अपने सिरहाने एक लोटा जल भर के रखें, ढक के रखें, सुबह उठते ही उस जल को ग्रहण करें। अब आते हैं वृश्चिक राशि। तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनको अपनी भावनाओं को बस में रखना चाहिए, आत्मसंयत रहना चाहिए और आपको संतान की ओर से सुखद समाचार की प्राप्ति हो सकती है। शैक्षिक व बौद्धिक कार्यों से यश व मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, परिवार में शांति रहेगी, वाहन सुख में भी वृद्धि होगी। परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थान की यात्रा पर भी जा सकते हैं। आत्मविश्वास में वृद्धि होने के साथ साथ क्रोध की भी अधिकता बहुत रहेगी। जीवन साथी से वैचारिक मतभेद भी हो सकते हैं। माता का सानिध्य व सहयोग मिलेगा और आपकी राजनैतिक महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति भी होगी। तो आपके लिए शुभ उपाय है कि अपनी जेब में आप एक काला धागा जिसमें एक रुद्राक्ष, पंचमुखी रुद्राक्ष को डालकर अपने ऊपर की जेब में रखें या गले में धारण करें, इससे आपको अत्यधिक शांति मिलेगी। अब आते हैं धनु राशि। तो धनु राशि के जो जातक हैं उनको मानसिक शांति भी रहेगी, पर क्रोध बहुत अधिक रहेगा। घर परिवार में धार्मिक कार्य भी होंगे, परिवार में सुख शांति रहेगी, नौकरी में स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं। आपको अपनी इच्छा के विरुद्ध कुछ नए कार्यों की जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। कार्यक्षेत्र में परिश्रम बहुत रहेगा, संतान को भी कष्ट हो सकता है। धर्म के प्रति श्रद्धा भाव रहेगा, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और कला व संगीत के प्रति रुझान भी बढ़ेंगे। तो आपके लिए शुभ उपाय है, आप नित्य प्रति पीपल की जड़ में एक लोटा जल चढ़ाएं। अब आते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के जो जातक हैं उनको संपत्ति से आय में वृद्धि होगी और माता से धन की प्राप्ति भी हो सकती है। कला व संगीत के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा। नौकरी में कार्य क्षेत्र में परिवर्तन की संभावनाएं हैं। स्थान परिवर्तन भी हो सकता है, कार्य भी परिवर्तन हो सकता है। कार्य क्षेत्र में परिश्रम की अधिकता रहेगी, आय में काफ़ी तरक्की होगी, पारिवारिक जीवन आपका सुखमय रहेगा और संपत्ति से आपको काफ़ी फायदा होगा। संतान की ओर से सुखद समाचार मिल सकते हैं। आपके लिए जो शुभ उपाय है कि आप एक तांबे का छल्ला ग्रहण करें। अब आते हैं कुंभ राशि की तरफ। तो कुंभ राशि वालों को भी माता का सहयोग काफी मिलेगा।
बातचीत में आपको संयम बरतना होगा। वाणी में कठोरता के भाव, क्रोध की अधिकता रहेगी। आपके संचित धन में काफी कमी आ सकती है। प्रतियोगी परीक्षा व साक्षात्कार आदि कार्यों के सुखद परिणाम भी मिलेंगे। घर परिवार में धार्मिक संगीत के कार्य होंगे। वाहन सुख में वृद्धि होगी। आवेश और क्रोध की अधिकता से आपको बचना चाहिए। दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी। संतान को स्वास्थ्य विकार भी हो सकते हैं। लेखन आदि कार्यों के आय से आय में वृद्धि के योग बन रहे हैं और आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए। तो आपके लिए शुभ उपाय है, आप कनिष्ठा उंगली में एक मोती धारण करें। अब आते हैं मीन राशि। तो मीन राशि वाले जो जातक हैं उनको धैर्यशीलता में काफी कमी आ सकती है। आपको अपनी भावनाओं को बस में रखना होगा। आपकी पारिवारिक जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं। नौकरी में काफी तरक्की के योग तो बन रहे हैं, लेकिन आय में वृद्धि भी होगी। वस्त्रों आदि पर आपका खर्च बढ़ सकता है। शैक्षिक कार्यों में व्यवधान आएंगे और संतान को स्वास्थ्य विकार रहेंगे। मानसिक शांति के साथ भी मन में असंतोष भी रहेगा। घर परिवार में धार्मिक कार्य होंगे। वस्त्रादि उपहार भी प्राप्त हो सकते हैं। अनियोजित खर्चों में वृद्धि भी होगी और जीवन साथी से धन की प्राप्ति हो सकती है और आपकी यात्राएं लाभप्रद होंगी। आपके लिए शुभ उपाय है कि आप नित्य प्रति भगवान सूर्य को एक लोटा जल चढ़ाएं। आज के लिए बस इतना ही। फिर आपसे अगले हफ्ते सप्ताह फिर मिलते हैं आपके नए राशिफल के साथ। ओम नमः शिवाय। मंत्रार्था सफला सन्तु सफला सन्तु मनोरथा शत्रूणां बुद्धिनाशाय मित्राणां मुदयस्तव। ओम नमः शिवाय।